Hello friends, welcome to my channel crack your competition with Anjali. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग 1857 की क्रांति से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को पढ़ने वाले हैं। फ्रेंड्स, यदि आप KVS, super TET, UP TET या फिर अदर स्टेट के टेट की तैयारी कर रहे हैं या फिर किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल हो सकती है, क्योंकि इस टॉपिक से काफ़ी सारे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, 1857 की क्रांति की शुरुआत किस दिन हुई थी? ए 10 मई 1857, 20 मई 1857, 25 मई 1857 या 30 मई 1857। तो 1857 की क्रांति की शुरुआत हुई थी फ्रेंड्स 10 मई 1857 को। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 2, सिपाही विद्रोह किस जगह से शुरू हुआ? दिल्ली, दानापुर, मेरठ, जौनपुर। तो सिपाही विद्रोह शुरू हुआ था जौनपुर से। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 3, सिपाही विद्रोह किस जगह से शुरू हुआ? फ्रेंड्स ये क्वेश्चन हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 4, निम्नलिखित में से किस बटालियन में सिपाही विद्रोह की शुरुआत हुई? 10वीं I N, 20वीं I N, 30वीं I N या 17वीं I N. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, 20वीं I N. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर 5, 1857 ईस्वी में क्रांति के समय भारत का गवर्नर जनरल तथा इंग्लैंड के प्रधानमंत्री क्रमशः थे। ए लॉर्ड कैनिंग और पामर्स्टन, बी लॉर्ड डलहौजी और चर्चिल, सी लॉर्ड डलहौजी और पामर्स्टन, डी लॉर्ड कैनिंग और चर्चिल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Lord Canning और पामर्स्टन। भारत के गवर्नर जनरल थे लॉर्ड कैनिंग और इंग्लैंड के प्रधानमंत्री थे पामर्स्टन 1857 ईस्वी में क्रांति के समय में। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 6, मंगल पांडे का संबंध सेना के किस बटालियन से था? A twenty fourth battalion, B thirtieth battalion, C thirty fourth बटा बी एन आई और डी है थर्टी सिक्स्थ बी एन आई। तो इसका आंसर हो जाएगा option number C thirty fourth B N I. Next question है क्वेश्चन नंबर 7, 1857 की क्रांति की का राजनीतिक कारण था। ए डलहौजी का व्यपगत सिद्धांत, B service in enlistment act, C विधवा विवाह को प्रोत्साहन, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए डलहौजी का व्यपगत सिद्धांत। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 8, अंग्रेजी भारतीय सेना का जनक किसे कहा गया है? A Warren Hasting, B John Shore, C Cornwallis, D Stringer Lawrence. तो इसका right answer option number D हो जाएगा, स्ट्रिंजर लॉरेंस को अंग्रेजी भारतीय सेना का जनक कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 9, इलाहाबाद में 1857 की क्रांति का नेतृत्व निम्नलिखित में से कौन कर रहा था? A Khan Bahadur Khan, B Liaquat Ali, C Rani Lakshmibai, D Begum Hazrat Mahal. तो इलाहाबाद में 1857 की क्रांति का जो नेतृत्व किया था वो किया था फ्रेंड्स लियाकत अली ने। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 10, किस एक्ट के अंतर्गत सैनिकों का समुद्र पार जाना अनिवार्य कर दिया गया? A general service enlistment act, B charter act, C Pitt's India act, D इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर हमारा हो जाएगा इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, क्वेश्चन नंबर हमारा हो जाएगा इलेवन, बाबू कुंवर सिंह कहाँ के जमींदार थे? A Danapur, B Ara, C Jagdishpur, D Bhagalpur. तो इसका right answer option number C हो जाएगा जगदीशपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मिनट फ्रेंड्स, हमारा जो क्वेश्चन था अभी ये वाला टेन नंबर वाला क्वेश्चन, इसका जो आंसर होगा फ्रेंड्स वो होगा हमारा option number A general service enlistment act, option number A इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, क्षमा चाहूँगी आप लोगों से, इसका आंसर थोड़ा गलत हो गया था। इलेवन नंबर क्वेश्चन हमारा हो चुका है, बाबू कुंवर सिंह कहाँ के जमींदार थे? तो ये भागलपुर के जमी जो ये जो जमींदार थे वो जगदीशपुर के थे। ऑप्शन नंबर इसका सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का किस रियासत ने समर्थन किया था? A Delhi, B Awadh, C Hyderabad, D Kanpur. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C Hyderabad. Next question है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, मंगल पांडे कौन था? ए रानी लक्ष्मीबाई का सेनानायक, बी आज़ाद हिंद फौज का सिपाही, सी मराठा सैनिक, डी अंग्रेजी सरकार का एक सिपाही। तो इसका right answer option number D हो जाएगा, अंग्रेजी सरकार का एक सिपाही। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, फैजाबाद से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व कौन कर रहा था? A Azimullah, B Maulvi Ahmadullah, C Kunwar Singh, D Liaquat Ali. तो फैजाबाद से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किया था फ्रेंड्स मौलवी अहमदुल्ला ने। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के विषय में किसने कहा था कि यह बर्बरता एवं सभ्यता के बीच युद्ध था? A T R Holmes, B Savarkar, C Gangadhar Tilak, D Taylor. तो यह कथन था टी आर होम्स का। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के विषय में किसने कहा था कि यह धर्मांधों धर्मांधों का ईसाइयों के विरुद्ध युद्ध था? A Ashok Mehta, B L R Ritz, C R C Majumdar, D D T R Holmes. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B L R Ritz. Next question है हमारा question number seventeen, the great rebellion पुस्तक के लेखक कौन है? A R C Majumdar, B Gangadhar Tilak, C Maulvi Ahmadullah, D Ashok Mehta. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D Ashok Mehta. The great rebellion पुस्तक जो लिखी गई है वो अशोक मेहता द्वारा लिखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर एटीन, कानपुर से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व कौन कर रहा था? A Nana Sahab, B Kunwar Singh, C Tatya Tope, D Azimullah. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C Tatya Tope. Kanpur से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किया था तात्या टोपे ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, सती चौरा घाट की घटना का संबंध किससे है? A Nana Sahab, B Kunwar Singh, C Gangadhar Tilak, D Liaquat Ali. तो सती चौरा घाट की घटना का जो संबंध है वो है नाना साहब से। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, निम्न में से कौन सा अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का नेता नहीं था? A Rani Lakshmibai, B Bhagat Singh, C Nana Sahib, D Bakht Khan. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B Bhagat Singh. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को भारतीय स्वतंत्रता संग्राम का प्रथम युद्ध नहीं माना? A R C Majumdar, B Ashok Mehta, C Savarkar, D S N Sen. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number A R C Majumdar. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का सबसे महत्वपूर्ण परिणाम यह हुआ कि ए भारतीय सेनाओं की कमजोरी प्रकट हो गई, बी अंग्रेज भारत छोड़ के चले गए, सी भारतीय प्रशासन का नियंत्रण कंपनी से छीनकर ब्रिटिश क्राउन को सौंप दिया गया, डी सुभाष चंद्र बोस एक क्रांतिकारी के रूप में उभरे। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, भारतीय प्रशासन का नियंत्रण कंपनी से छीनकर ब्रिटिश क्राउन को सौंप दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, किस वर्ष भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन का अंत हुआ? ए अठारह सौ पचपन ईस्वी में, बी अठारह सौ छप्पन ईस्वी में, सी अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में, डी इनमें से कोई नहीं। तो भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन का अंत हुआ था अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की असफलता के बाद किसे रंगून भेज दिया गया? ए बहादुर शाह द्वितीय, बी तात्या टोपे, सी बाबू कुंवर सिंह, डी नाना साहेब। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बहादुर शाह द्वितीय को। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद किसने बहादुर शाह द्वितीय को हुमायूं के मकबरे के पास से गिरफ्तार किया था? A Lord Canning, B Hudson, C Curzon, D William Bentinck. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी हडसन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, Mangal Pandey को फांसी कब दी गई? ए पाँच अप्रैल अठारह सौ सत्तावन, बी छः अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को, सी सात अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को, डी आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty seven, Tatya Tope का वास्तविक नाम क्या था? A Ramchandra Pandurang, B Vyomesh Chandra, C Mangal Pandey, D Sachindra Sanyal. तो इसका right answer option number A हो जाएगा रामचंद्र पांडुरंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, इनमें से कौन सा अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का कारण नहीं था? ए नाना साहेब का पेंशन बंद करना, बी बंगाल का विभाजन, सी डलहौजी की हड़प नीति, डी बहादुर शाह जफर का अपमान। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी बंगाल का विभाजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, भारत में वायसराय पद की शुरुआत कब हुई और भारत का पहला वायसराय कौन बना? ए उन्नीस सौ पैंतीस वेलिंगटन, बी अठारह सौ तैंतीस विलियम बेंटिक, सी अठारह सौ सत्तावन कैनिंग, डी उन्नीस सौ सैंतालीस राजगोपालाचारी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अठारह सौ सत्तावन कैनिंग। भारत में वायसराय पद की शुरुआत हुई थी अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में और भारत का पहला वायसराय कौन बना था? Lord Canning. नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी, झांसी में विद्रोह दबाने वाला अंग्रेज अधिकारी कौन था? A Hughes, B Taylor, C Hudson, D इनमें से कोई नहीं। तो इसका right answer option number A हो जाएगा हुरोज। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, झांसी की रानी का वास्तविक नाम क्या था? A Padmavat, B Manikarnika, C Renu Devi, D Usha Mehta. तो झांसी की रानी का जो वास्तविक नाम था वो था मणिकर्णिका। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है थर्टी टू नंबर क्वेश्चन, अंग्रेजों ने भारतीय सेना में चर्बी वाले कारतूसों से चलने वाली एनफील्ड राइफल कब शामिल की गई? आ, की ए दिसंबर अठारह सौ छप्पन, बी फरवरी अठारह सौ सत्तावन में, सी नवंबर अठारह सौ छप्पन में, डी मई अठारह सौ सत्तावन में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी नवंबर अठारह सौ छप्पन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, निम्नलिखित में से कौन भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन का सरकारी इतिहासकार था? A Hudson, B B D Savarkar, C R C Majumdar, D S S N Sen. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D S N Sen. Next question है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, निम्न में से किसे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद अंग्रेजों द्वारा लड़ाकू जातियां घोषित की गई? A Sikh, Gorkha, Pathan, B Bihar, Awadh, C A और बी दोनों, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Sikh, Gorkha, Pathan. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के वक्त इंग्लैंड के प्रधानमंत्री पामर्स्टन कौन से पार्टी के थे? A communist, B liberal, C labour, D democratic. तो इसका right answer option number B हो जाएगा, लिबरल पार्टी के थे वो। फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मैं जब भी कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।